प्रकास बड़ा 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 और पूर्ण प्रकास हो गया ठीक है पूर्ण प्रकास गटा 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 पूर्ण अंदकार हो गया जब पूर्ण अंदकार हो गया तब प्रकास की हमने एक उमीद जगाई फिर प्रकास हुआ फिर पंदेरा भोगने के लिए नंहीं की न हैं थिंद से धर्म की किस में नहीं सम्झेघां तो जीतंज millimeters हैं नहीं समझें वह दूसरा श्ब्द तब यह जब अंधकार रहे प्रकाश हैतों मैंने जो behण है आपको उसको समझा उसी तरीके से जा सकता है और उसका तरीक है ये कि आप जानते हैं आपके प्रारब्द हैं आप जानते हैं आपने क्रिया मान कि आप जानते हैं आपका संच्च है आखों से देखा है 25-27 गंटे तडपते तडपते हो गुरुपुर्णी मां के दिन देहान दो गयों इसका मोह नहीं है वह तडपे गाई उसके लिए शरीर का आना जाना नश्वर एस दिए जाय गई नहीं अगए हो जिसके अंदर मौह तडपे गाने देखिए इसका एक उधारण है हमारे एक ताउ ठीक ना वह गाउं में कम रहते थे बाहर जादा रहते थे अपने परिवार क पूरे परिवार को सबको एकांत में रहना शिका रखा थे जब हो काफी उमर के हो गये तब गाओ में रते ऐसे कोघ्राते थे अपbok को मेरी बेटि को जिए मझे जब एक दिन बैथे शिव रातरी के दिन अ कहुंकRI निकल गया कुच अदरि क्योंकि उनका मोह नहीं था बैबाँ की बीमारी में इसका अब दुखी थे वह दूखी देखा वो खिड़की से जहांके गुरुजी को देख रहा था गुरुजी लेटे हुए क्या कर रहे हैं वह देखा गुरुजी जो है अपने सारे काम फटा पट करके एक्तम से विस्तर पे आके बैठ गया ऐसे जैसे बिमार ही नहीं है वह अंदर आया अंदर आके घिर के चल् तब आप फिर हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं हमारा मन दुखी होता है तब गुरुजी कहते हैं बेटा तुम्हारा सेवा करने का भाव है गुरुजी बिमार है बिमारी तो है लेकिन वह शरीर को है हमें तो है नहीं आये ना समझ में तुम्हारा सेवा का भाव पूर्ण ह कि यह хोड़े हुआ और तुम ये ना समझो की को जाने से पहले हमने सेवा नहीं की जैसे मादापिता के जाने पहले हमने सेवा नहीं कि यह मान लेते हैं किवह हुआ अ तो बिमार कौन हुआ है तो गुरुजी जानते थे आगे न आप गुरुजी को देख लिया एक दिन सी हिस्से ने पकल लिया अरे गुरुजी आप तो सारे काम असानी से कर लेते हो तब हम क्यों उठा उठा के आपको बिठा रहे हैं ये समझ में नहीं आता है तब उन्होंने इतने से दर्द में भी चिल्डिया लगाते हैं है कि नहीं कि पूद्प्रेत वाले कितने अपने हाथ पेर्यूं करकर के काट लेते हैं खून निकाल लेते हैं लेकिन बहुत सारे लोगों को कही छोटा सा ब्लेड लग जाए खून निकल आये उनको घबराट चड़ जाती है और कोई-कोई तो खून देखके ब्योस हो जाता है एक पूद्वी क्यों डाक्र साथ है दक्री है ना तो दोनों तो आज अस्ट्रोजी की बात समझ में आई कुछ है क्या सब्सक्राब्द है सब प्रारब्द है और धर्म जो बढ़ेगा है सब प्रारब्द है आगे ना या जो जो बढ़ेगा तो धर्म परवर्ती होगा जो जो आप अगवान की तरफ चलेंगे तो तो आपका भागय बल्वती होगा तो भागय और धर्म जब जुड़े हुए है एक ही घर है तो यह बात समझ में क्यों नहीं आती है वह सब्सक्राइब आरे ना प्रस्वामी के बा सब्सक्राइब देखते हो देखो हमारी किताब में एक छोटी सी इस्तुति है एक बार हमारे किसी रिलेटिव ने जहर खा लिया और आपकी भाबी ने मुझे इंसिस्ट किया कि उसके लिए कुछ करो तब मैंने जाप किया तो मेरा गला उसी रात में पग गया और अंदर त तम तक मुझे बहुत जहर मैसूस होने लग गया शनिवार का दिन वह तो होस में आ गया वह बत्रा होस्पिटल में था और धीरे धीरे वह बलबती हो गया और ठीक हो गया और मुझे मैं रोटी खाने को तरज गया, सब चीजों को तरज गया और मुझे पता चल गया कि किसी की बिमारी को मैंने ग्रैन कर लिया तब मैं मेरे गाओं में एक बड़े भगता है मैंने उनको बताया कि मेरे साथ यह यह घटना होई आए समझ में तब सवेरे में बिल्कुल ठीक था एक दूसरा जब मैं दो महीने तक मेरा फीवर ठीक नहीं हुआ तो मैं यहां अपने घर आ गया और मैं बिमार का हुआ था अपनी सस्राल में तब उन्होंने यह सोचा बहुत सारे पैसे वैसे रखे मेरे उठाके नाम के कि अब यह बचेगा नहीं शायद और मर गया तो हमारा नाम हो जाएगा यह कहेंगे वहां जा रहा था वहां मर गया ठीक है ना तो सारी उमर हमें ही खोशते रहेंगे बेटी वाले के उपर भी बहुत जिम्मेवारी होती है ऐसी बात नहीं तो मेरे नाम जब चालू कर दिया एक दिन पहले कोकिला बन जाने से आया समझे और तीन दिन में मेरा बुखार कहां चला गया जब मैं कोकिला बन होके आया तो मुझे नहीं पता चला जबकि मेरी एक ही खुराक रहेगी थी केवल कुछ चीकू और शरीर इतना शरीर कश्टकार पानी बर लो ऐसा दिखाई देने लग गया था आगे न कि ओग वर कई चमच पानी आजया यहां पर तो भगवान तो सदा सुकी करने वाले अब उसमें प्रेमानंजी महाराज होगे मनु भाईया तो पता नहीं कितनी बार हो चुके ठीक है अब वो किरनी बेनी मैं तो कितने नाईरोगों के रोब ठीक कर रहे हैं तो अपने लिये जब करता है उसके शब्द से झनता का सुधार जरूर ऊसकता है लेकिन शब्द भी का प्रभावी होगा जिसमें खुद में चुट पे असर होगा उस शब्द का ठीक है जाए जैसे मैं शब्द करनी में फरक हो गया तब प्रेमानंजी माराजी मालिया जब कर रहे हैं तो जब काफल भी तो उन्हीं के साथ है उन्होंने किसको दे दिया वो कौन सा संसार को दे रहे हैं अपने लिए जाब किया है उन्होंने अपने लिए नाम ले रहे हैं सारे संत अपने लिए नाम लेते हैं ठीक करूं लेकिन मेरी मजबूरी क्या है मेरे पास रहो जना हजार तोँजार आदमी आते हैं भी इतने आदमी इसकता संगर्स कर रहा हम वो किस उमर में जाके फेमस हुए ये भी देखो मैंने कितना संगर्ष किया है मेरे जितना किसी महात्मा ने संगर्षी नहीं करते हैं कोई एकाद एकाद होता है जो पत्थरवे पहाड़ों पर चलने में संगर्ष करता है कितना संगर्ष है मेरे जीवन में अपने बच्चों का आया समझ में पत्री का उस समय सानिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् झाल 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 झाल